नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। अ, अभी जो कर रहे थे हम सीरीज कर रहे थे कोर्ट रीडर का जो एग्जाम हुआ है ना, कोर्ट रीडर का जो एग्जाम हो चुका है उसका सॉल्यूशन कर रहे थे कि कौन कौन सा इसका किसका आंसर होगा। तो उसमें हिंदी कर चुके हैं और कंप्यूटर कर चुके हैं। अब जो नेक्स्ट जो है वो है GK&GS और करंट अफेयर्स का, है ना। GK&GS और करंट अफेयर्स जो था कुल मिलाकर पंद्रह क्वेश्चन था। और ये जो हम करेंगे क्वेश्चन वो सीरीज बी का है, सीरीज बी है, यही क्वेश्चन था, है ना, यही क्वेश्चन है। देखिए सीरीज बी है, ये दिख रहा है, ये सीरीज बी है, कुल नब्बे क्वेश्चन था ये, तो यही करेंगे। आइए GK&GS देखते हैं, ठीक है। GK&GS कहाँ है भाई? हाँ यहाँ है। क्वेश्चन नंबर सीरीज जो है ना, सीरीज बी के क्वेश्चन नंबर छत्तीस में पड़ता है। जीके शुरू हुआ छत्तीस से, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में है कि पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट निम्नलिखित में से किस पर्वत में मिलते हैं? तो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट जो मिलता है वो मिलता है नीलगिरी के पहाड़ी में, तमिलनाडु में पड़ता है, दोनों मिलता है जाके, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट वहाँ पड़ता है नीलगिरी, तो वहीं पर मिलता है ये, है ना। तो छत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, option number C. Question number सैंतीस में है कि कौन सी नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है? तो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है तो आंसर हो जाएगा भवानी। भवानी बहता है साउथ इंडिया में, कावेरी की सहायक नदी है ये, है ना, ये नहीं होगा। बाकी सब सुन, सुबनसिरी, धनसिरी, पगलाडिया, ये सब जो है ना इसका ऑप्शन इसमें इसका सहायक नदी है, तो ये नहीं होगा। क्या आंसर हो जाएगा सैंतीस का? ऑप्शन नंबर डी भवानी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में है सत्यमेव जयते, सत्य की विजय होती है, किस लिपि में लिखा हुआ है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी देवनागरी लिपि में। ये जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? देवनागरी लिपि में हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस जो है उसमें है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में राष्ट्रगान जनगणमन पहली बार गाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ ग्यारह। उन्नीस सौ ग्यारह में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था, वहीं पे पहली बार गाया गया था क्या? हमारा राष्ट्रीय गान जनगणमन, ऑप्शन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर चालीस में है कि अपनी शक्ति को सुमेलित करने के बाद बलबन ने भव्य उपाधि धारण की, है ना। तो भव्य उपाधि धारण की थी, कौन सा उपाधि था? वो था जिल्ल ए इलाही, है ना। वो अपने आप को भगवान मानता था, अपने आप को, है ना। तो याद रखना जिल्ल ए इलाही धारण किया था उपाधि बलबन, बलबन। तो ऑप्शन नंबर चालीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी जिल्ल इलाही। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन इकतालीस में है कि शिवाजी के अष्ट प्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह क्या था? वह क्या था? पेशवा था, सचिव था, पंडित राव था, सुमंत था, ये सब था। तो फोर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा? सुमंत हो जाएगा, सुमंत, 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 है ना। फोर्टी वन का Sumant, option number D.
क्वेश्चन नंबर बयालीस जो है उसका आंसर हो जाएगा क्या? क्वेश्चन नंबर बयालीस जो है, हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था? तो हुगली को अड्डा बनाया था किसने? तो इसका आंसर हो जाएगा पुर्तगालियों ने। ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर एक में क्या है? पुर्तगालियों ने। पुर्तगालियों ने जो है ना हुगली को अपना अड्डा बनाया था, लूटपाट का केंद्र बनाया था, मतलब कि अंग्रेज के माल को लूटने के लिए अड्डा अड्डा बनाया था ये, है ना। सोच लो, हमारे देश में आके अब दूसरे को लूट रहा है, इतना ही होशियार हो गया है। चलो कोई बात नहीं है, अब नहीं लूटने देंगे, आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में, फोर्टी थ्री में है ना, अब नहीं लूटने देंगे, आ जाओ फोर्टी थ्री में। क्वेश्चन थ्री में है, तैंतालीस का नंबर क्वेश्चन में है कि भारत में बनने वाली सर्वप्रथम सवाक फिल्म थी। अब देखो इसमें है थोड़ा सा आपके साथ ना गेम खेल दिया है एग्जामिनर, यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे लिख दिया सवाक फिल्म। अब कितना समझ में नहीं है कि सवाक फिल्म क्या होता है, तो इसको बोलते हैं बोलने वाली फिल्म। तो बोलने वाली फिल्म पढ़े होंगे बचपन से, आप अट्टा अट्टा मारे होंगे, आलम आरा आलम आरा आलम आरा, है ना, आलम आरा इसका आंसर हो जाएगा। देखो अगर कभी आपको कहीं भी किसी भी एग्जाम, कहीं भी एग्जाम दीजिए, कोई भी एग्जाम दीजिए, अगर आपको हिंदी वर्ड समझ में नहीं आ रहा है ना, तो एक बार उसका इंग्लिश वर्जन जरूर पढ़िए। हो सकता है कि आप उसका इंग्लिश जानते हो, हिंदी नहीं है पता होगा आपको, तो एक बार कम से कम जो समझ में नहीं आ रहा है ना जरूर पढ़िए, है ना। अच्छा, जिसका आंसर नहीं आ रहा है आपको कि क्या होगा, तो एक बार उसका आंसर इंग्लिश पढ़ के देखिए, हो सकता है कि आपका दिमाग स्ट्राइक कर जाए, हिट कर जाए, तो जरूर कर दीजिए काम जो नहीं बन रहा है, है ना। तो सवा का मतलब होता है टॉकी। देखो इसका इंग्लिश लिखा हुआ है, कहाँ पे लिखा हुआ है इसका इंग्लिश, कहाँ गया, हाँ यहाँ देखिए ये लिखा हुआ है, दिख रहा है ये द फर्स्ट फिल्म टॉकी, है ना, लिखा talkie to be produced in India was, तो क्या हो जाएगा, आलम आरा हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और आगे बढ़ के आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर में। फोर्टी फोर में है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद इक्यावन। अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात कहा गया है, है ना। दोस्त लोग बात मानना, एक से लेकर के हंड्रेड तक कम से कम, अधिक से अधिक तो पूरा, लेकिन कम से कम एक से हंड्रेड तक का पूरा का पूरा आर्टिकल आपको मुँह जबानी याद होना चाहिए अच्छे से, है ना, क्योंकि आर्टिकल बहुत बार पूछता है, बहुत बार पूछता है, ठीक है। इसी में देखिए दो को पूछ दिया है फटाफट, है ना। चौवालीस में हो गया आर्टिकल एगो, एगो देखो और पैंतालीस में, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस में है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में उपबंध है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के किसी बालक को किसी कारखाने या खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा या किसी अन्य परिसंकटमय नियोजन में नहीं लगाया जाएगा, है ना। मतलब कि बच्चा को काम करने नहीं दिया जाएगा संकट वाला स्थिति में। इसका वर्णन कहाँ पे है? आर्टिकल ट्वेंटी फोर, तो अनुच्छेद चौबीस में है इसका वर्णन, ठीक है, याद रखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, चौ-, अनुच्छेद चौबीस।
क्वेश्चन नंबर छियालीस में हो जाएगा कि निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ सभा संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? संविधान सभा की संघ संविधान जो होता है ना, उसका समिति का अध्यक्ष था, अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू जी उनके अध्यक्ष थे, अध्यक्ष जी का, ठीक है। जितना भी संघ या केंद्र से संबंधित आपको अध्यक्ष आए तो उसका सीधा सीधा जवाहरलाल नेहरू होते हैं, है ना, आप देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस में है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी प्रकार के अम्ल में पाया जाता है? कौन सा तत्व जो है सभी प्रकार के अम्ल में पाया जाता है? तो दुनिया का कोई भी अम्ल है ना, वो बिना हाइड्रोजन के नहीं बन सकता है ना, बिना हाइड्रोजन के कभी नहीं बन सकता है, है ना। तो उसमें क्या जाएगा आंसर? हाइड्रोजन तो होबे करेगा, हाइड्रोजन राइट आंसर। सैंतालीस का option number A hydrogen. Question number अड़तालीस में है, भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी हुई है? तो भारत की स्थलीय सीमा जो है जुड़ी हुई है सात देश के साथ, सात गो देश के साथ, सात देश के साथ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस के हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर उनचास जो है उसमें है कि एशियन गेम्स 2023 में भारत को कितने पदक प्राप्त हुए? तो एशियन गेम्स जो है ना 2023 में भारत को कुल मिलाकर के 107 पदक प्राप्त हुआ है, 107 पदक कुल मिलाकर प्राप्त हुआ है, तो याद रखिएगा, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन है पचास नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस एक में ध्वनि चाल सबसे अधिक होगी? देखो ध्वनि चाल सबसे अधिक होता है ठोस में, उससे कम होता है द्रव में, और उससे कम मतलब सबसे कम होता है गैस में, है ना। तो ठोस खोज लो, इसमें कौन है? लकड़ी है ठोस, उसमें होता है। जल नहीं होगा, जल में कम होता है लकड़ी से, ठीक है, जल में कम होता है, ठीक है। अच्छा लगता है तो एक बार लाइक जरूर करिए, है ना, ठीक है।